नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? हम एक बार फिर से हाजिर हैं एक नई वीडियो के साथ और आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। EDUCATION DEPARTMENT की तरफ से PERMANENT TGT TEACHERS की recruitment आ गई है। हाँ जी दोस्तों, बिल्कुल रेगुलर बेसिस की गवर्नमेंट teachers recruitment आई हुई है। सैलरी पचहत्तर हजार रुपए के आसपास स्टार्टिंग में आपको मिल जाएगी। ऑनलाइन आवेदन करना होगा और ऑल ओवर इंडिया लेवल से कैंडिडेट इन पदों के लिए आवेदन कर सकता है। सारी जानकारी इस recruitment से जुड़ी हुई बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में हम शेयर करने जा रहे हैं। आप वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर से जरूर देखिए और ऑल ओवर इंडिया लेवल से teachers recruitment से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। इनके लिए ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 15/5/2022 है। जहां तक पदों का विवरण है, इंग्लिश के 22 पद हैं, हिंदी के 22 हैं, पॉलिटिकल साइंस के 11 हैं, ज्योग्राफी के 17 हैं, इकोनॉमिक्स के 11, हिस्ट्री के 11, मैथमेटिक्स के 21, फिजिक्स के 69, केमिस्ट्री के 43, बायोलॉजी के 16, एग्रीकल्चर के 9 और हॉर्टिकल्चर के 7 पदों के लिए ये recruitment आई हुई है। ये कैटेगरी के अकॉर्डिंग पदों की संख्या दी गई है और ये अनरिजर्व्ड के पदों की संख्या है। ये इनका डिटेल्ड नोटिफिकेशन है। सबसे पहले देखिए, कोई भी भारत का नागरिक इन पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। Trained graduate teacher group B non gazetted post है। Arunachal Pradesh public service commission Itanagar की तरफ से नोटिफिकेशन 7 अप्रैल 2022 को जारी किया गया है। पद का नाम trained graduate teacher, department of education government of Arunachal Pradesh की तरफ से। पे स्केल है पे मैट्रिक्स लेवल 7, चौवालीस हजार नौ सौ से एक लाख बयालीस हजार चार सौ, group B non gazetted post है। सब्जेक्ट मैं आपको बता चुका हूं, नंबर ऑफ पोस्ट भी आपको बता चुका हूं। ये पोस्ट रिजर्व है अरुणाचल प्रदेश एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए एक सौ सत्तानवे पद, और ये रिजर्व है पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए, और ये पद हैं अनरिजर्व। तो इन पदों के लिए आप आवेदन कर पाएंगे अगर आप करना चाहते हैं तो। आयु सीमा 13 मई 2022 को, मिनिमम 21 साल, मैक्सिमम 33 साल। 5 साल की छूट मिल जाएगी एपी एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उनको, और 5 साल की गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट स्टाफ जो कि अरुणाचल प्रदेश का है उसे 5 साल की छूट मिल जाएगी, और एपी एसटी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं उन्हें 15 साल की अपर एज लिमिट में छूट यहां दी जा रही है। Educational qualification second class bachelor's degree concern subject में आपने कर रखी हो किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, और उसी के साथ साथ आपने बीएड कर रखी हो। और जो फाइनल ईयर में कैंडिडेट हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं, पर जो वाइवा और इंटरव्यू होगा उस समय आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट और मार्कशीट आपको दिखानी होगी फाइनल ईयर की भी, ये आप ध्यान रखिएगा। कैसे आपको आवेदन करना है, A P P S C dot G O V dot in पे आपको जाना है, वहां वन टाइम रजिस्ट्रेशन आपको करना है, लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपका जनरेट हो जाएगा। उसके बाद फिर आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। क्या-क्या आपको अपलोड करना होगा आवेदन करते वक्त, सारी जानकारी यहाँ दी गई है।
तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं। ये छह डॉक्यूमेंट है जो आपसे मांगे जा रहे हैं। और सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, रिटन एग्जाम इसका कंडक्ट कराया जा सकता है अगर कैंडिडेट की संख्या ज़्यादा होती है तो। जनरल नॉलेज का 100 नंबर का, जनरल नॉलेज कंसर्न सब्जेक्ट का 100 नंबर का आपका पेपर कंडक्ट कराया जाएगा। पेपर वन सौ नंबर का होगा, यहाँ से ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। पेपर टू भी 100 नंबर का आपका कंडक्ट कराया जाएगा। इंटरव्यू वाइवा 50 नंबर का होगा। एप्लीकेशन फीस देखिए, एपीएसटी एप्लीकेंट्स के लिए 150, अदर एप्लीकेंट्स के लिए दो सौ रुपये एप्लीकेशन फीस यहाँ निर्धारित की गई है। लास्ट डेट आवेदन करने की तेरह पाँच दो हज़ार बाईस है। इसका जो सिलेबस है वो ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी कर दिया जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मेन मेन सारी जानकारी इस recruitment से जुड़ी हुई बिल्कुल विस्तार से आपके साथ इस वीडियो में शेयर की गई। वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक और शेयर करें। तो ठीक है, आज अभी के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।